असलाम अलेकुम फ्रेंट्स यह क्लास 10th की NCRT बुक है exercise 3.4 और चप्टर का नाम है pair of linear equation in two variables इस exercise 3.4 मैं आपको first का fourth वाला solve करके बताऊंगी और बाकि तीन जो है मैंने इसकी वीडियो जो गना दी है आप देख लिजेगा तो देखे fourth कैसे solve करना पहले तो question पढ़ ले थे क्या कह रहा है solve the following pair of linear equation by the elimination method and the substitution method यहाँ पर देखे हमरे पर दो linear equation एक एक और एक ए इसलिए इसको बोला गया है pair of linear equation ठीक है हमें इसको solve करके x और y की value निकालनी है किस method से elimination method और दूसरा है substitution method यह दो अलग-अलग method है इनके तरीके अलग हैं लेकिन same value होगी x और y की तो देखे मैं इसको solve करके दिखाती हूँ तो सबसे पहले मैं elimination method से solve करके दिखाऊंगी तो देखे मैंने यह question यहाँ पर लिख लिया है यह पहला linear equation है इसका मैं lcm लेती हूँ ठीक है इस पहले वाले की मैं बात करूँ इस वाले equation की तो मैंने इसका lcm लिया है तो क्या आएगा हमारा 236 ठीक है तो 233 और यह क्या हो जागा 3x हो जागा जब lcm लेंगे तो फिर plus 3 के table हम 6 कर भाएगा 2 times 2 2 जा 4y ठीक है is equal to minus 1 ठीक है तो यह क्या हो जागा 3x plus 4y ठीक है is equal to और यह 6 क्या हो जागा यह देखिए हैं cross multiplication हो गया है तो इसको इससे into करें यह देखिए minus 1 को हम minus 1 पनवान ले सकते हैं तो यह से multiply 3x plus 4y और यह 6 क्या हो जागा इससे into हो जागा तो is equal to 6 को minus 1 से multiply करेंगे तो 6 बंजा 6 और minus sign ठीक है तो यह पहली वाली equation देखिए इसमें convert हो गई देखिए यहाँ पर y हट चुका है ठीक है तो यह हम equation first माल लेते हैं ठीक है यह क्या निकल जागा 3x minus y इसकल 2 यह 3 इससे multiply हो जागा ठीक है यह 3 इससे जब cross multiplication करेंगे तो यह तो 1 से multiply हो कि इतनी हैगा इस equal to 3 को 3 से multiply हैंगे तो 3 3 जा 9 तो यह मेरी second equation हो गई तो देखिए मेरे पास अब दो equation है एक यह और एक यह मैं इसको साथ में लिख लेती हूँ 3x plus 4y is called to minus 6 और यह दूसरी आई है 3x minus y is called to 9 ठीक है यह मेरे पास यहां पर 2 equation आई है तो इलिमिनेशन में क्या करते हैं यह 2 linear equation मेरी आ गई तो इसमें क्या करते हैं इसमें प्रितितों सेम करना होता है तो यहां पहले से ही coefficient जो एक्स का है ना तो वो दोनों सेम है ठीक है तो यहां पर हमें किसी भी नंबर से इसको multiply करने की सेम है बिल्कुल सेम है तो जस्ता हम क्या करें इसको दोनों linear equation को subtract करेंगे तो इसको तो जब सब्ट्राइट करेंगे तो इसको साथ में लिजिए 3x प्लस 4y इसकल 2-6 और यह है 3x-y इसकल 2-9 तो इसका साथ क्या है कुछ भी नहीं प्लस माना जाता है वैसी इसका भी साथ है अब हम सब्ट्राइट करेंगे यहां पर तो सब्ट्राइट करने पर नीचे वाले का देखेंगे जो भी साथ है ना सब चेंज जाएंगे चेंज होने का मतलब प्लस माइनस में हो जाएगा और y क्या है इसका sign plus है तो plus 4y और y क्या हो जाएगा 5y ठीक है इसकल 2 यह क्या है minus 6 और इसका 9 का sign क्या है minus माना जाएगा तो minus minus plus तो 9 और 6 क्या हो जाएगा 15 ठीक है अब sign क्या लगाना है इसमें जो बड़ा होगा इसका sign लगागा तो इसमें बड़ा क्या है 9 तो इसका sign क्या है देखिए minus है तो क्या लगाएंगे आपर minus तो हमारा क्या है आया 5y square to minus 15 ठीक है तो हमें क्या चाहिए केवल y की value चाहिए तो y के साथ जो 5 है multiply में है ठीक है तो ये 5 जब यहाँ इस कल्टू किधर जाएगा तो divide में हो जागा क्या हो जागा सीधे divide में तो divide में आगया तो 5 3 जाप 15 तो ये क्या है minus 3 तो y की value हमारी क्या है minus 3 तो अब x की value कैसे निकालेंगे है आपर इस y की value को आप किसी भी equation में रख देजिए चाहे इसमें रखी चाहे इसमें रखी तो यहाँ पर ये equation आप a माल लेजे ठीक है और इसको क्या माल लेजे b माल लेजे तो मैं इस y की value को equation b में लखेंगे तो put the value of put the value of y in equation b equation b हमारी क्या है x minus y upon 3 is equal to 3 है ठीक है तो यह हो जागा x minus y की value क्या है minus 3 तो देखे y की value minus 3 है तो अब इसको bracket में लिखेगा upon 3 is equal to ये 3 हो गें हमारा ठीक है तो xü 먹을 2 ये मा Formulaion की पेछे multiplication तो माइनस माइनस क्यों हो जाएगा plus ठीक है ये हो गया फिर देखे ये क्या हो जागा three upon three is equal to three फिर देखे क्या हो गई हो ये elimination method से x की value 2y और y की value minus 3 आया ठीक है यह देखी जाया है यह elimination method से अब हम इसको solve करेंगे substitution method से तो मैं equation दोनों लिख देती हूँ यहाँ पर है x upon 2 plus 2y upon 3 is equal to minus 1 ठीक है x upon 2 plus यहाँ पर देखें की sign का ध्यान रखी है कहीं अगर एक भी sign रहत हुआ तो आपका अंसर आए गाई नहीं तो x upon 2 plus 2 दो बार आप देखेंगे जो भी यह question उतारेंगे तो दो बार तो जरूरी देखेंगे इसको minus 1 ठीक है फिर दूसरा कहा है x minus y upon 3 is equal to 3 ठीक है अब किससे solve करेंगे इसको substitution method से ठीक है जब LCM लिया था इसका LCM लिया था तो LCM लियने पर क्या आया था यह था क्या आया था हमारा 3x plus 4y is equal to minus 60 ठीक है और दूसरा क्या आया था LCM लियने पर 3x minus y is equal to 90 ठीक है दोने linear equation में से कोई भी equation ने लेज़े तो मैं यह वाला equation लेती हूँ इस में से आप किसी एक variable को किसी दूसरे variable के terms में लिख दीजे ठीक है तो देखिए यहाँ पर हम इसके यहाँ से x की value निकालेंगे तो पहले यह x वाले term क्या है? 3x तो यह x की value चाहिए तो यह minus y क्या करें इधर लेकर चला जाएगे é isso called 2 की तो यह minus y plus y हो जाएगा ठीक है? तो यहाँ से x की value यहाँ निकल जाएगी? यह से साथ multiply में है तो यह multiply में है तो इस call 2 की इधर जाएगा तो यह divide में हो जाएगा तो substitution method में देखिए क्या करते हैं कि दो linear equation है तो कोई एक भी equation आप चूज कर लिजे उसमें से आप x की term x की value निका लिए y की term में तो देखिए यहाँ पर x की value जो है y की term में आगी ठीक है यह हो गया तो यह मैंने किस equation से निकाला था इस वाले equation से इसको हम first माल ले थे इसको second तो second equation से x की value निकाली अब इस x की value को हम first equation में put करेंगे तो put the value of x in equation first equation first क्या है हमारे 3x plus 4y is called to minus 6 तो इनके बीचे multiplication का sign है तो यह into x की value क्या यह है तो इसको आप bracket में लिखिएगा upon 3 फिर यह क्या है plus 4y ठीक है इसको to minus 60 ठीक है तो अब देखिए क्या है यह 3 और यह 3 तो cancel हो जाएगा तो बचा क्या 9 plus y plus 4y is called to minus 60 ठीक है तो यह 9 है पिर देखिए यह y वाला time देखिए यह दोनों तो यह plus y है और यह plus 4y तो प्लस प्लस यानिकी 4y और यह y क्या हो जाएगा 5y इसको to और यह क्या है minus 60 ठीक है तो हमें केवल y की वेलू चाहिए तो y की तम यही पर रखिए यह number को इस number के side कर दीजिए तो 5y is called to minus 6 यह इसका sign plus 9 है इसको to की धर जाएगा तो हो जाएगा minus 9 तो यह हो जाएगा minus minus plus तो 9 और 6 के हो जाएगा 15 और इसमें बड़ा क्या है 9 तो 9 का sign क्या है minus जो बड़ा होता है उसका sign लगता है तो 5y is called to कितना है हमारा minus 15 ठीक है और हमें केवल y की वैलू चाहिए तो इसके साथ 5 multiply में है तो 5 is called to कि इधर जाएगा क्योंकि multiply में है तो यह divide में हो जाएगा ठीक है तो cancel होके y की वैलू मर कितनी आई minus 3 अब हमें x की वैलू चाहिए तो इस y की वैलू में y की वैलू को हम इसमें पूट कर देंगे देखिए x की वैलू जो है हमने y के टम में लाया था तो इसमें पूट कर देंगे y की वैलू तो x की वैलू निकल आएगी तो मैं इसको equation a माल लेती हूँ तो put the value of y in equation a equation a के है मैं इसको लिख देती हूँ यहाँ पर 9 plus y upon 3 तो देखिए यहाँ पर क्या है 9 plus y की वैलू क्या है 9 और प्लस जैसे लिखा वैसे लिखे y की वैलू क्या है minus 3 तो minus वारी चीज हमेंसा bracket में लिखते ठीक है तो x is equal to 9 और यह plus minus होता है minus तो यह minus 3 हो जागा 3 फिर यह 9 में से 3 क्या 6 यह 3 फिर cancel होके 3 to 6 तो x की वैलू हमारी और y की वैलू क्या थी? minus 3 यह हमारी minus 3 है ठीक है y की वैलू क्या म-3 तो देखे यहां पर जब मैंने इसको elimination methods से किया तो x की वैलू 2y और y की वैलू minus 3 यहां पर भी देखे सेम वही stored है वैलू ठीक है X की value 2 और Y की value minus 3 तो मुझे उमीद है कि आपको ये question समझ में आ गया होगा Thank you